हेलो गाइज, वेलकम तो माई चैनल देशिक किचन, आज हम आपके साथ बनाने वाले हैं, ब्रेड मसाला मंच, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, हमें सबसे पहले बनाने के लिए चाहिए कुछ ब्रेड और जो सबजियां आपके पास घर में अवेलेबल हों, वो आप ले सकते हैं, चलिए बनाते हैं इसको, अब हम कड़ाई रख लेंगे गैस पर, अब उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल, अब घी, बटर, आयल, कुछ भी ले सकते हैं, जो आपको अच्छा रगता हो, अब इसमे बूनेंगे हम इसको, देखिए हमारा प्याज बून गया है, अब इसमें डालेंगे हम टमाटर जो हमने काट लिया था, छोटा-छोटा, इसको डाल कर भी हम अच्छे से बूनेंगे, बस सबजियों का क्रंच नहीं जाना चाहिए, इतना बूनना है हमने, देखिए हमारा टमाटर भी भून गया है, तो डालेंगे शिम्ला में जो हमने काट ली थी, देख सकते हैं अब हमारी शिम्ला में भूनने लगी है, जादा नहीं भूनना है, कि उसकी क्रंच ही चला जाए है, अब इसमें डालेंगे हम ठोड़ा सा नमक, जो कि आपके टेश्ट की इकॉर्डिंग होना चाहिए, उससारे मसाले भी आपके टेश्ट की एकॉर्डिंग होना चाहिए, थोड़ी सी रेड जिली, हल्डी, गाले मेर्ज का पौडर, और एगे नो और रेड जिली फ्लेक्स इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और आप इसमें चाहे तो अपने मंचा ही मसाले भी डाल सकते हैं लाइक मेगी मसाला गरम मसाला जो आपको अच्छा लगता हो अब भून लेंगे थोड़ा ऐसा डालेंगे पानी क्योंकि पानी के जैसे ही पानी में उबाल आना लगेगा तो हम उसमें प्रेड डाल देंगे अपने देख रहे हो आप कि हमारे इसमें अच्छे से उबाल आने लगा है यह हमारे गाल अच्छे में Singapore बडा साइस और इतना ही बड़ा रखना ज्यादा बड़ा नहीं है ना तो पूरी भेड डाल नहीं आम पेलकुल उसका चूझा करना है तो इतनी ही बड़ी ब्रेट डालें और फिर इसको अच्छी से मिला लें क्योंकि ब्रेट बहुत सॉफ्ट होती है तो वह हलके हाथ से ही मिलाई जा सकती है यह को हलके हाथ से मिलाएंगे इसको मिला लेंगे हम अच्छे से आप इसको चाई के साथ भी सर्व कर सकते हैं आपने गेस को और किसी ड्रिंक के साथ भी जो आपको अच्छी लगती हो बनकर तयार हो यह गया है देख सकते हो आपके ता सुन्दर लग रहा है अब एक सर्विंग बॉल में इसको निकाल देंगे निकाल दिया है हमने थोड़ी सेव डाल देंगे बहुत थुंदर लगती है थोड़ा गार्णिश के लिए अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिगा और मेरी मेडियो को लाइक कर दीजिगा देए